दोस्तों, आपके अपने चैनल the exam times में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, rrb Technician जिनका Division allotment हो गया उन लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। दोस्तों, ये अपडेट आपका Central Railway जिनका Bushawal Division दिया गया था उनके तरफ से आ रही है। दोस्तों, ये एक स्टूडेंट ने ये भेजा था, उनका आपका जिनका Division allotment आपका 12 अगस्त 2022 को हुआ था Central Railway, तो उनका यहाँ पर आपका ऑफर लेटर भेजा जा रहा है। Re-medical वगैरह के रिगार्डिंग Re-medical होगा, उसके बाद डीबी आपका डीबी होगा, उसके बाद Re-medical लिया जाएगा, उसके बाद आपको वहाँ आपको ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाएगा। तो ऐसा आपको ईमेल के द्वारा भेजा जा रहा है। तो हम इसमें देखेंगे कि इसमें कौन-कौन सा आपको डॉक्यूमेंट्स ले जाना है, कब आपको रिपोर्टिंग टाइम बोला गया है और इसका कितने स्टूडेंट का दिया गया है पैनल में आया था, तो कितने स्टूडेंट का यहाँ पर दिया गया है, सभी का दिया गया है, नहीं दिया गया है, और ये किस कैटेगरी से आपका दिया गया है Technician वाले छात्रों का। और जो भी कैंडिडेट यहाँ पर जिनका अभी तक पैनल नहीं आया है उन लोगों को भी यहाँ पर आप लोग भी देखिएगा, क्योंकि आप लोगों का भी आज न कल आप लोगों का पैनल आएगा, फिर यही प्रोसेस से आप सभी को गुजरना है। और जिनका Division allotment नहीं हुआ है सभी को ये वीडियो आप लोग ध्यानपूर्वक देखिएगा, ताकि आप लोग को पहले इन्फॉर्मेशन मिल सके कि हाँ क्या क्या सर डॉक्यूमेंट्स लग रहा है, किस तरह से प्रोसेस होने वाला है। तो हम इस वीडियो में सभी चीज़ देखने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले यदि आपने the exam times को ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इस चैनल पर आपको रेलवे के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आता है, सभी प्रकार के अपडेट यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। एवं दोस्तों, ये द एग्जाम टाइम्स का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर भी आपको जो भी आपका अपडेट आएगा यहाँ पर अपडेट कर दिया जाता है, पीडीएफ वगैरह कुछ भी होता है तो यहाँ पर आपको शेयर कर दिया जाता है। तो आप इससे जुड़ना चाहते हैं तो आप इसी वीडियो के कॉमेंट सेक्शन में जाइएगा, तो वहाँ पर इसका लिंक को पिन कर दिया गया है, आप वहाँ से डायरेक्टली जुड़ सकते हैं। यहाँ पर आकर यहाँ पर लगभग 700 स्टूडेंट पूर्ण हैं, तो आप भी लोग भी यहाँ पर आते हैं। और कोई भी आपको एक और ग्रुप यहाँ पर बना दिया गया, ओपन ग्रुप, आप कुछ भी आपको जानकारी चाहिए तो इसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं, तो आप अपना क्वेरी इसमें डालिएगा, तो जिन भी स्टूडेंट को पता रहेगा तो आप यहाँ उनको वो बता देंगे। कोई भी स्टूडेंट आपको किन्हीं का क्वेरी पता रहेगा तो आप उनका जवाब दे सकते हैं। तो इस कारण से यहाँ पर एक ग्रुप आपको ओपन ग्रुप बनाया गया है। चलिए आप आगे हम वीडियो में चलते हैं। तो दोस्तों, ये देख सकते हैं कि ये Central Railway का आपका जब Division allotment हुआ था, ये आपका 30 तारीख को Division allotment हुआ था, यानी कि हम कह सकते हैं कि यहाँ पर इनका जो आपका पैनल आया था वो 12/8 को 2022 को आया था और Division allotment इनका 30 तारीख को लिस्ट जारी कर दिया गया था, 30/8/22। और आज आपका ये 7 तारीख को आपका यहाँ पर ऑफर लेटर भेज दिया गया है। Re-medical से रिलेटेड आप इसको Joining लेटर भी बोल सकते हैं, क्योंकि आप वहाँ पर आपका डीवी होगा और वहाँ पर आपका डीवी होने के बाद आपको वहाँ पर मेडिकल होगा, उस सभी में फिट आ जाते हैं, सारे डॉक्यूमेंट्स आपका सही रहता है, तो आपको ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाएगा। आपको वहाँ पर सब व्यवस्था लेकर जाना है रहने के लिए। तो ऐसा आपको अब देखेंगे क्या-क्या उसमें इन्फॉर्मेशन दिया गया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये आपका जो Central Railway का आया था तो इसमें आपको Bushawal Division का है। तो Bushawal Division में ये आपका category no 47 से जो आपका था electrical power technician grade three, तो इनके रिगार्डिंग ये आपका यहाँ पर ऑफर लेटर जारी कर दिया गया। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बारह कैंडिडेट का इसमें आपको दिया गया है भुसावल डिवीजन। यहाँ पर देख सकते हैं two number three four five six seven, seven student इसमें है। उसके बाद यहाँ पर नीचे सेवन के बाद eight nine ten eleven and एक और स्टूडेंट का यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपका बारह। तो इसमें जितने भी इस लिस्ट में आया था तो ये सभी स्टूडेंट का यहाँ पर जारी कर दिया गया है। जिन भी कैंडिडेट का नहीं आया है पैनल या पीछे का पैनल में, तो आप लोग कमेंट करिएगा कि इससे जो 12 अगस्त उससे पहले वाले पैनल में आया है कि सभी का मतलब ट्रेनिंग के लिए भेज दिया गया है, रिमेडिकल के लिए आ गया है, ऑफर लेटर कि नहीं आया, आप लोग कमेंट करिएगा। और इसमें जितने भी कैंडिडेट हैं 12 कैंडिडेट सभी को ईमेल मिला है कि नहीं मिला है, वैसे तो सभी को मिल गया होगा क्योंकि वहाँ पर सभी का मेंशन कर दिया गया है ईमेल आईडी, तो सभी को यहाँ पर भेज दिया गया है। जिन भी कैंडिडेट का नहीं आया होगा तो कमेंट करिएगा। तो दोस्तों ये देख सकते हैं कि यहाँ पर जितने जो भी कैंडिडेट को भेजा गया है वो अभी ईमेल के माध्यम से आपको भेजा जा रहा है। आपका जो जीमेल होगा, रजिस्टर जीमेल, उस पर भेजा गया होगा। आप लोग जो भी कैंडिडेट हैं बारह अगस्त वाले सभी लोग अपना ईमेल चेक कर लीजिएगा। सभी फोल्डर का अगर मेन फोल्डर ऑल जो इनबॉक्स रहा है उसमें नहीं मिलेगा तो आप लोग और जो आपका स्पैम फोल्डर रहता है इन सभी में आप लोग एक बार चेक कर लीजिएगा। उसके बाद ये आपका जीमेल के थ्रू आपको प्री इन्फॉर्मेशन दे दिया गया है। इसके बाद आपको आज या कल में स्पीड पोस्ट के माध्यम से एक लेटर आपको पहुंच जाएगा, जिसमें पच्चीस तीस पेज आपको उसमें रहेगा, चौबीस पच्चीस पेज रहता है उसमें, सारा डॉक्यूमेंट्स उसमें रहेगा, फॉर्मेट्स वगैरह रहेगा। तो आपको वो सारा फॉर्मेलिटीज़ वहाँ पर आपको भर के ले जाना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं, देखिए ये आपका जो लेटर जारी होना स्टार्ट हुआ है वेडनेसडे सात सितंबर को छः बज के पंद्रह मिनट में यहाँ जारी हुआ। यहाँ पर किनके द्वारा जो आपका ये पी सी पी ओ हैं उनके द्वारा यहाँ पर भेजा गया है। तो और यहाँ पर जो भी कैंडिडेट को भेजा गया है उनका यहाँ पर जीमेल आईडी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद सब्जेक्ट आपको दिया गया है कि जो भी कैंडिडेट है उनको recruitment and training of the training technician grade three electrical power, इनको ट्रेनिंग के लिए यहाँ पर रिकमेंड किया गया है। इसी के रिगार्डिंग ये बोला गया है, आपका रेफरेंस नंबर दिया गया है। उसके बाद हम देखते हैं आगे इसमें क्या बोला गया है। यहाँ पर देख सकते हैं कि with reference to the C N number zero one दो हज़ार अठारह वी है प्रोविजनली सिलेक्टेड, जिनका अभी सभी जब तक फाइनल ज्वाइनिंग नहीं होता अभी प्रोविजनली है, किसी भी स्टेज पर आपके कैंडिडेचर को रद्द किया जा सकता है अगर आपका सभी डॉक्यूमेंट्स या मेडिकल फिट नहीं आते हैं, तो इसलिए ये आपका प्रोविजनली आपको यहाँ पर बोला गया है सिलेक्टेड है for offering an appointment in P V one level two के लिए by the railway recruitment board Mumbai central railway and Mumbai allotted to Bhusawal division. यहाँ पर बोल दिया गया जो भी कैंडिडेट को भूसावल डिवीजन दिया गया था सेंट्रल रेलवे की तरफ से लेटर नंबर रेफरेंस नंबर यहाँ पर दिया गया इलेक्ट्रिकल पावर में, और आपका इन इलेक्ट्रिकल जीएन डिपार्टमेंट में यहाँ पर बोला गया है कि इनका आपका ट्रेनिंग लिया जाएगा। अब आगे हम देखते हैं इसमें पॉइंट वाइज क्या दिया गया है। The appointment offer is provisional subjected to fulfilment of term and condition prescribed in recruitment rule and verification of document. जो भी रेलवे का वहाँ पर रूल है, रूल बुक, उसके अनुसार आपको जो भी रिक्रूटमेंट का प्रोसेस है या डॉक्यूमेंट्स सभी वहाँ पर प्रोवाइड करना होगा, उसके फुलफिलमेंट करना होगा। इसी के रिगार्डिंग ये बोला गया है। उसके बाद आपको बोला गया है you are liable to be posted and transferred to any station to Bhusawal division, यानी कि आपको ये Division दिया गया भूसावल, यहाँ से आपको उसके अंदर में जो भी स्टेशन आ रहा होगा वहाँ पर कहीं भी आपको भेजा जाएगा, पोस्टेड किया जाएगा, मतलब वहाँ पर आपको काम करने के रिलेटेड वहाँ पर पोस्टेड किया जाएगा भूसावल Division के अंदर में कहीं भी रहेगा तो, तो इसके लिए आपको जिम्मेदारी दिया जाएगा। तो ये you will be have to take an oath and allegiance to Indian and constitution of Indian before an appointment. तो इसी के रिगार्डिंग आपको बोला गया है कि आपको मतलब सच्ची निष्ठा से आपको सेवा करना है, इसी के रिगार्डिंग बोला गया है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन और आपका इंडियन रेलवे के रिगार्डिंग। आगे आपको बोला गया है कि you have to sign the prescribe form in regard to the plural marriage. आगे इसमें बोला गया है required you will have to serve Indian railway engineering unit and territorial army of the period और स्पेसिफाइड रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन। तो यहाँ पर आपको बोला गया है कि अगर ज़रूरत पड़ता है तो जो भी रेलवे इंजीनियरिंग यूनिट है तो टेरिटोरियल आर्मी का जो आपका रहता है जहाँ कुछ काम चलता है तो वहाँ पर भी आपको स्पेसिफाइड टाइम के लिए वहाँ पर भी भेजा जा सकता है रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन के तरफ से। तो इसके लिए भी आपको इन सभी जो भी आपको बोला गया है इन सब के लिए अगर तैयार हैं तो आप ज्वाइनिंग ले सकते हैं, मतलब ये आपका एक टर्म एंड कंडीशन है। उसके बाद आपको बोला गया है कि if you fill fulfil all the condition and appointment against the working post you will eligible for the new defined contributory pension scheme introduced by the government railway board letter आपका ये दिया गया। मतलब कि आप सभी फुलफिल जो टर्म एंड कंडीशन उसको करते हैं तो उसके बाद आपका जो पेंशन स्कीम जो इंट्रोड्यूस हुआ है गवर्नमेंट के द्वारा उसके लिए आपको वहाँ पर एलिजिबल किया जाएगा, इसी के रिगार्डिंग आपको बोला गया है। Your appointment will be provisional and subjected to. अब यहाँ पर आप लोग देखिएगा क्या क्या डॉक्यूमेंट्स वगैरह बोला गया है, कब रिपोर्टिंग टाइम है, ये सारा इसमें डिटेल बताया गया है। तो हम सभी को देखेंगे ताकि किसी भी स्टूडेंट को प्रॉब्लम नहीं होगा, हर एक पॉइंट को देखने वाले हैं। यहाँ पर बोला गया है कि your appointment will be provisional and subjected to. अब यहाँ पर बोला गया है कि वेरिफिकेशन ऑफ करेक्टर एंड एंटीसीडेंट, ये सभी काम आपको करवाना होगा। प्रोडक्शन ऑफ ओरिजिनल सर्टिफिकेट, जो भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट होगा आपको वहाँ पर ले जाना होगा, वहाँ पर दिखाना होगा। फिर वहाँ पर आपको जब आपका कॉल लेटर आएगा, ये सात तारीख को इशू हुआ है, यानी कि आजकल में आपको पहुँच जाएगा स्पीड पोस्ट से, तो उसमें जो भी आपको कॉल लेटर में लिखा होगा कि कितने सेट में आपको ले जाना है, क्या कितने सभी कौन कौन डॉक्यूमेंट्स, इसमें भी डॉक्यूमेंट्स बताया गया है, तो सभी उन सभी चीज़ों का ओरिजिनल भी आपको वहाँ पर दिखाना होगा। उसके बाद वहाँ पर आपको जिरोक्स जमा कर लिया जाएगा। आगे इसमें बोला गया है कि the verification of caste tribe certificate through the proper proper channel, यानी कि ये आपको इसमें इस पॉइंट में आपको बोला गया है कि जो आप अगर कास्ट या किसी ट्राइब से हैं, एस सी एस टी या इस तरह से, तो आप अगर वहाँ पर क्लेम किए हैं तो आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स है तो आपको उससे रिलेटेड आपका मैच करना चाहिए। अगर मैच नहीं करता है तो आपके कैंडिडेचर को रद्द भी किया जा सकता है और आप पर एक्शन भी लिया जा सकता है। यहाँ पर स्पष्ट रूप से बोला गया है कि Indian Penal Code production of such false certificate, अगर आप किसी प्रकार का फॉल्स सर्टिफिकेट देते हैं तो आप पर एक्शन भी लिया जा सकता है। तो आप लोग जो भी ओरिजिनल जो आपने फॉर्म फिलअप किया था तो जो भी डिटेल दिए हैं वो सारा चीज़ इसमें मैच करना चाहिए, नहीं तो आप पर रेलवे के द्वारा एक्शन लिया जा सकता है। तो इन सभी बातों का आप ध्यान रखिएगा, सभी डॉक्यूमेंट्स को वहाँ पर जाने से पहले मिला लीजिएगा। अब इस पॉइंट को ध्यान से देखिएगा, जिन भी कैंडिडेट का आ गया है और जिन भी कैंडिडेट का नहीं आया है तो इसी तरह से सभी का लेटर आएगा, ज़्यादा वेरिएशन नहीं रहता है, डेट वगैरह का थोड़ा सा वेरिएशन रहेगा, बाकी तो आपको जो है इसी तरह रहेगा। यहाँ पर बोला गया कि if the candidate set forth above are acceptable, माने कि आगे का जो भी आपको दिया गया है, जो ऊपर में टर्म एंड कंडीशन दिया गया है, उन सभी में आप सही पाए जाते हैं। उसके you should attend this, जो आपका डॉक्यूमेंट्स है सभी को आपको रेडी करने के बाद और कंडीशन पूरा है तो उसके बाद आपको बोला गया है you should attend the office that is divisional railway manager office personnel branch central railway Bhusawal on before. ये डेट को ध्यान से देख लीजिएगा, 26/9/2022 से पहले आपको वहाँ पर रिपोर्ट करना है। और ये आपका एड्रेस दिया गया है, आप लोग ध्यान से देखिएगा, इसमें आपका एड्रेस मेंशन है, railway manager office personnel branch central railway Bhusawal, इस एड्रेस पे आपको जाना है, डिविजनल ऑफिस है। यहाँ पर आपको 26/9/2022 या इससे पहले आपको वहाँ पर जाना है और वहाँ पर सारा डॉक्यूमेंट्स आपको जमा करना है, ताकि वहाँ पर वो वेरीफाई करेंगे। और इससे कोशिश करिएगा कि आप इससे पहले माने कि कभी कुछ डॉक्यूमेंट्स होता है कि वहाँ पर आपका एक्सेप्ट नहीं होता है तो आपको टाइम रहेगा तो आप लोग बनवा भी सकते हैं, मतलब उस चीज़ को आप पूरा कर सकते हैं तुरंत। अगर आप लास्ट डेट के समय में जाइएगा तो फिर आपको टाइम नहीं मिलेगा, तो फिर उन पर डिपेंड करता है कि आपको किस तरह से ट्रीट करते हैं। तो ये चीज़ है, तो आप लोग कोशिश करिएगा कि छब्बीस नौ दो हज़ार बाईस से तो इससे अपना एक प्लस टाइम लेकर चलिएगा, ऐसा सोच कर चलना है। उसके बाद आपको यहाँ पर बोला गया है कि original marksheet, board certificate of SSC, उसके बाद स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट जो रहता है वो showing your date of birth, उस पर आपका डेट ऑफ बर्थ के लिए जो रहता है दिखना चाहिए। Other particular furnished and your application along with attested xerox copy, सभी का जो जीरोक्स कॉपी रहेगा उसके साथ अटैच करके ले जाइएगा। उसके बाद you may also submit attested xerox copy of higher education का जो आपका है उसका भी आपको जीरोक्स कॉपी ले जाना है। टेक्निकल क्वालिफिकेशन है, सर्टिफिकेट अलॉन्ग विथ आपका जीरोक्स कॉपी, तो इन सभी के साथ एसएससी का भी है और लिविंग सर्टिफिकेट, इन सभी का आपको जीरोक्स कॉपी भी ले जाना है, ओरिजिनल भी ले जाना है। उसके बाद आपको बोला गया एससी एसटी कैंडिडेट, जो भी S C S C S C S T candidate होंगे उन्होंने क्लेम किया होगा एस सी एस टी के लिए, Should produce their original caste certificate ले जाना है इन प्रिस्क्राइब फॉर्मेट। आपको रेलवे के द्वारा जो स्पीड पोस्ट दिया जाएगा उसमें आपको एक रेलवे का फॉर्मेट रहता है, तो उसी फॉर्मेट में आपको वहाँ पर बनवा कर ले जाना है। ऐसा नहीं कि आप जो ऐसे इन जनरल जो बनवाते हैं उसमें नहीं, आपको रेलवे के द्वारा जो फॉर्मेट दिया जाएगा उसमें 24-25 पेज रहेगा, लिफाफा जो आएगा उसमें 24-25 पेज रहेगा, उसी फॉर्मेट में आपको सभी चीज़ बनवा कर ले जाना है। तो इन बातों का आप लोग ध्यान रखिएगा। उसके बाद ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर बोला गया है OBC candidate should produce original OBC certificate उनको देना होगा along with attested copy of central, central list in prescribe format bearing signature of competent authority. जो भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होंगे उनके द्वारा आपको जो प्रिस्क्राइब फॉर्मेट है उसमें आपको रहना चाहिए, बना रहना चाहिए। इसी के लिए बोला गया है authority and government seal affixed, जो गवर्नमेंट का सील है वो भी रहना चाहिए। There on and having clause of creamy layer, creamy layer student हैं, creamy layer certificate should not be more than 1 year से पुराना नहीं होना चाहिए। तो आप लोग यहाँ पर जो भी ओबीसी के क्रीमी लेयर स्टूडेंट हैं इसको ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर एक साल से पुराना एक्सेप्टेड नहीं होगा। तो आप लोग जब भी आएगा तो आप लोग प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में बनवा लीजिएगा। उसके बाद आपको बोला गया है करेक्टर सर्टिफिकेट से रिलेटेड, यहाँ पर फिफ्थ नंबर पॉइंट में certificate of character on the enclose format duly, आपको इसी में लिफाफा में दिया जाएगा format duly signed by the head of the education institute last attend. जो आपने जो लास्ट अटेंड किए होंगे, अगर कोई टेक्निकल के लिए होंगे, जो डिप्लोमा किए होंगे, तो आपका जो लास्ट जहाँ से कॉलेज किए हैं, तो जैसे मानिए कि कोई बीटेक वाले रहते हैं तो वो अपने इंजीनियरिंग कॉलेज से कराते हैं, तो आप जो डिप्लोमा या के लिए होंगे तो आप वहाँ से कराइएगा डिप्लोमा वाले। तो उसी तरह जो लास्ट आपका इंस्टीट्यूट होगा वहाँ से आपको कराना है, जहाँ से आपने लास्ट पढ़ाई किया है तो वहाँ से करना है हायर एजुकेशन का। वो if any first class executive magistrate and gazetted officer से वहाँ पर रहना चाहिए। इसी के बारे में या फिर आपको यहाँ पर स्पष्ट रूप से बोला गया है कि अगर आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से करा, करा लेते हैं तो ठीक है, नहीं तो आपको फर्स्ट क्लास एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट रहेंगे और या गजेटेड ऑफिसर रैंक के कोई भी आपको क-, जो अधिकारी रहेंगे उनसे भी आप करेक्टर सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। इसी के बारे में इसमें बोला गया है। उसके बाद बोला गया है कि अटेस्टेशन फॉर्म, ये सभी जितने भी बोला गया है ये फॉर्मेट ये आपको लिफाफा में रहेगा, इसलिए आपको घबराने की बात नहीं है कि ये क्या होता है नहीं होता है, तो इसलिए तो duly filled in all respect in duplicate in enclose format, तो इन सभी को आपको भर के ले जाना है। Not notarised affidavit in enclose format regarding police verification के रिगार्डिंग आपको यहाँ पर नोटराइज एफिडेविट बनवाना होगा, उसमें इनक्लोज्ड है उसको भी आपको पुलिस वेरिफिकेशन करवाना होगा। आपका जो लोकल रहेंगे वहाँ से आप करा सकते हैं, जहाँ आपका घर है वहाँ से आप लोग करवा लीजिएगा।
उसके बाद आपको बोला गया है, आप यहाँ पर देखिए, if you are in government और सेमी गवर्नमेंट सर्विस में अगर आप ऑलरेडी काम कर रहे हैं, you should produce relieving letter and no objection, यानी कि एनओसी आपको लेना होगा from your employer to take new post में, यानी कि आप नए पोस्ट पर जा रहे हैं, नया जगह ज्वाइनिंग कर रहे हैं तो उनसे एनओसी आपको लेना होगा, रिवीलिंग लेटर लेना होगा, ये आपको बोला गया। उसके बाद आप देखिएगा यहाँ पर बोला गया है कि बारह पासपोर्ट साइज, आठ स्टैम्प साइज और आपका recent photographs at the time of appointment पर वहाँ पर मांगा जाएगा। तो आपको यहाँ पर देख लीजिएगा कि बारह आपको पीस ले जाना है, पासपोर्ट साइज का फ़ोटो ले जाना है, उसके बाद आठ पीस आपको स्टैम्प साइज का फ़ोटो वहाँ पर अपॉइंटमेंट के समय पर मांगा जाएगा, तो आप इन सभी को ले जाइएगा। उसके बाद आपको बोला गया है कि Aadhaar card in original plus, यहाँ पर ओरिजिनल प्लस आपका फाइव जीरोक्स, यानी कि आधार कार्ड का आपको पाँच जीरोक्स करके ले जाइएगा और ओरिजिनल वहाँ पर दिखाने के लिए ले जाइएगा, वहाँ पर वो देख लेंगे, उसके बाद आपको रिटर्न कर देंगे ओरिजिनल, और पाँच जीरोक्स है वो आपको जो बोलेंगे जमा करने तो आप वहाँ पर दे दीजिएगा। उसके बाद पैन कार्ड का भी यही है, आपको ओरिजिनल ले जाना है प्लस आपको पाँच जीरोक्स उसका ले जाना है। उसके बाद आप लोग बैंक अकाउंट, इस, इस पॉइंट को ध्यान से देख लीजिएगा, bank account number, bank address and xerox copy of first page of bank passbook. तो आपका जो बैंक अकाउंट आप खुला लीजिएगा, यहाँ पर ज़्यादा प्रेफर जो करते हैं वो आपका स्टेट बैंक रहता है तो ज़्यादा अच्छा रहता है, तो आप लोग देख लीजिएगा। जो भी बैंक आपको अगर स्टेट बैंक में नहीं खुला है तो कोशिश करिए स्टेट बैंक में खुला लीजिएगा। अगर आप इसमें नहीं खुला पा रहे हैं या फिर आपको पहले से कोई है अकाउंट नंबर, आप उसमें भी आप दे सकते हैं। तो यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट नंबर देना है, वहाँ पर वहाँ पर बैंक एड्रेस है, और जो आपका पासबुक रहेगा उसका फर्स्ट पेज जो रहता है वहाँ पर सारा डिटेल रहता है, बैंक में आपका नाम वगैरह सब दिया रहता है, एफ सी कोड वगैरह, तो उसका आपको जीरोक्स वहाँ पर फर्स्ट पेज का देना होगा। उसके बाद आप आपको बोला आपको उसके साथ एक आप अपना जो भी अकाउंट रहेगा उसका एक चेक ले जाइएगा, उसको कैंसिल करके वहाँ जमा करना होता है। Cheque of same bank having your name, account number, IFSC code on the cheque in two set, दो सेट में रहेगा। एंड सेकेंड यहाँ पर आपको बोल दिया गया, तो आपको कैंसिल करके एक चेक जमा करना पड़ेगा उसी अकाउंट का, जो आप अकाउंट नंबर दे रहे हैं वहाँ पर बैंक का, वहाँ सैलरी के लिए, तो उसी का आपको कैंसिल चेक वहाँ पर जमा करना होगा। आप लोग निकलवा लीजिएगा, अगर जिन भी कैंडिडेट का नहीं होगा तो वहाँ पर जाकर बैंक में अप्लाई कर दीजिएगा, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। उसके बाद इस पॉइंट को ध्यान दीजिएगा, आगे बोला गया है कि second class half set pass number आपको इतना from Kota to Bhusawal is enclosed herewith, ये आपका जो है आपका सेकेंड क्लास का पासपोर्ट नंबर आपको दे दिया जाएगा। तो आप लोग उन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। आपको ये एक तरफ का दिया जा रहा है, आपको कोटा से भुसावल के लिए आपका जो एड्रेस है उसके अनुसार ये दिया गया हुआ कि कोटा से भुसावल, तो वहाँ से आप जा सकते हैं, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा, आपको पास दे दिया गया है सेकेंड क्लास का, तो ये भी आप लोगों के लिए सही है।
उसके बाद यहाँ पर आपका नाइन नंबर पोस्ट में बोला गया है कि if you fail to report to this office, आप यहाँ पे इस पॉइंट को ध्यान से देख लीजिएगा। जो आपका डेट दिया गया है वहाँ पर छब्बीस नौ, छब्बीस नौ है दो हज़ार बाईस, छब्बीस नौ को आपको रिपोर्ट करना है, आखिरी डेट दिया गया है। अगर आप यहाँ पर नहीं रिपोर्ट कर पाते हैं ऑन उस डेट को या फिर उससे पहले given date, it will presume that you are not interested in the offer of appointment and offer of appointment in the liable to be become cancel. यानी कि आप यानी कि उस पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड नहीं है, आप उसमें ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं, इसलिए आपने वहाँ पर नहीं गए हैं, आप वहाँ पर रिपोर्ट नहीं किए हैं, ऐसा मान लिया जाएगा और आपके कैंडिडेचर को कैंसिल कर दिया जाएगा। और इसके लिए जो जिम्मेदारी होगा वो आपका होगा कि आप वहाँ पर नहीं पहुँच सके हैं, ये रेलवे के द्वारा ऑलरेडी आपको बोल दिया गया है। इसके बाद आपको बोला गया है यहाँ पर you should attend this office immediately with necessary documents original, in case of incomplete document you will not be entertain. तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से बोला गया है कि जो भी कैंडिडेट होंगे वो इमीडिएटली जो छब्बीस नौ उससे पहले आप लोग वहाँ पर चल जाइएगा, वहाँ पर रिपोर्ट कर दीजिएगा। और यहाँ पर अगर आपका और डॉक्यूमेंट सारा कंप्लीट रहना चाहिए और यहाँ पर अगर इनकम्प्लीट रहेगा तो आगे आपको एंटरटेन नहीं किया जाएगा, आपको कैंडिडेचर को रद्द भी किया जा सकता है। तो वहाँ पर वो डिवीज़न पर डिपेंड करता है, आपके सिचुएशन को वहाँ पर देखते हुए आप क्या एक्सक्यूज देते हैं ये भी वहाँ पर देखा जाएगा। तो और आगे यहाँ पर बोला गया है all the candidate whose document are clear, यहाँ पर देख सकते हैं all the candidate whose documents are clear in all respect will only directed to the necessary training immediate and after completion of training they will be directed for joining working post such as candidate should come with full preparation. यानी कि आपको यहाँ पर स्पष्ट रूप से बोला गया है कि जो भी कैंडिडेट यहाँ पर जा रहे हैं वो अपना फुल प्रिपरेशन के साथ में वहाँ पर जाइएगा। वहाँ पर डायरेक्टली आपको वहाँ पर जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसमें आपका सभी डॉक्यूमेंट सही रहता है, मतलब मैच कर जाता है। उसके बाद आपको मेडिकल के लिए भेजा जाएगा, मेडिकल करा लिया जाएगा, वहाँ पर भी सभी चीज़ में फिट आते हैं। उसके बाद आपको तुरंत ट्रेनिंग के लिए वहाँ पर भेज दिया जाएगा, एक से दो दिन टाइम लिया जाएगा, लेकिन आपको वहाँ पर लेके जाना, आपको तो वहाँ से रिटर्न नहीं आइएगा। वहाँ पर मतलब उस पर डिपेंड है कि आपको कल होके भेजता है, परसों होके भेजता है, मतलब लेकिन आपको उसी समय भेज दिया जाएगा। ये समझ लीजिए कि आपको एक, एक से दो दिन में भेज दिया जाएगा। तो आप लोग को सारा रहने का व्यवस्था जो है आप लोग लेके जाइएगा, स्टे करने का जो भी आपको प्रिपरेशन है वो कर लीजिएगा, इसी के लिए बोला गया है। उसके बाद बोला गया है कि all original educational technical qualification documents, Aadhaar card, PAN card, passport size photo, caste certificate central format में रहना चाहिए, जो भी वो आपको दिया जाएगा format. Bank passbook and cancel cheque is must without submission of these candidate will not allow to further process of the recruitment. तो आपको जो भी डॉक्यूमेंट्स बोला गया है, चेक वगैरह बैंक का जितना भी आपको अकाउंट कार्ड है, अकाउंट नंबर है, आपको उसका जीरोक्स फर्स्ट पेज का, ये सभी चीज़ को आपको वहाँ पर ले जाना है। अगर आप इन सभी को आपको नहीं देते हैं तो आपको वहाँ पर फर्दर प्रोसेस के लिए नहीं भेजा जाएगा, यानी कि ट्रेनिंग के लिए नहीं भेजा जाएगा और कैंडिडेचर भी रद्द किया जा सकता है। इसलिए आप लोग सभी चीज़ का यहाँ पर माने किसी का अगर बैंक में अकाउंट नहीं खुल पाया उस डेट तक, तो आपका अगर उससे पहले कोई अकाउंट होगा तो वो वाला आप दे दीजिएगा फिलहाल, फिर बाद में जाकर आगे मन होगा तो आप चेंज भी कराइएगा, जो भी प्रोसेस होगा उसके अकॉर्डिंग। आगे यहाँ पर बोला गया है कि character certificate, affidavit format, attestation form in duplicate should also be fill up correctly. जो भी डुप्लीकेट होगा उसमें आपको फिल कर लीजिएगा। जो भी करेक्टर सर्टिफिकेट, एफिडेविट है और अटेस्टेशन फॉर्म, इसको डुप्लीकेट में फिल करना है, इसके बारे में बोला गया। अब यहाँ पर आपको स्पेशल नोट्स में क्या बोला गया है, ये आपको रीमेडिकल से रिलेटेड बोला गया है। तो स्पेशल नोट्स में बोला गया है कि as per railway board letter number जो इनका है सत्रह छः, ये बोला गया है जो आपका ये एक सर्कुलर जारी हुआ था पच्चीस सात वाला, उसमें बोला गया था कि सभी का रीमेडिकल किया जाएगा, तो उसी का ये सर्कुलर का बताया गया है, मतलब रेफरेंस दिया गया है कि you shall go re medical, क्योंकि मेडिकल तो ऑलरेडी हो गया, लेकिन ये जो सर्कुलर आया था इसमें बोला गया था कि फिर से रीमेडिकल देना होगा, तो इसी का रेफरेंस यहाँ पर दिया गया है। Remedical only on passing of of the same further process will be done. तो ये इसमें अगर पास होइएगा तभी आपका आगे का प्रोसेस किया जाएगा, इसी के लिए बोला गया है। अब इसमें जो आपका स्पीड पोस्ट से भेजा जाएगा, जितने भी कैंडिडेट का ये आपका बारह कैंडिडेट का भुसावल Division से भेज दिया गया है। और भी कैंडिडेट का आप जैसे जैसे आपका Division allotment होगा तो आपको द एग्जाम टाइम्स का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के माध्यम से भी बता दिया जाएगा। सबसे पहले तो जो स्टूडेंट ये भेजे हैं उनको सबसे पहले thanks बोलना चाहते हैं कि वो उन्होंने ये भेजा है ताकि सभी स्टूडेंट तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। मैंने इस वीडियो में बताने का कोशिश किया है कि हर एक पॉइंट को मैंने आपको समझा दिया है ताकि कोई भी दिक्कत नहीं हो, तो उनको thanks बोलना चाहते हैं। और भी कोई भी कैंडिडेट अगर भेजना चाहते हैं तो आप द एग्जाम टाइम्स के ऑफिशियल ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं। आपको टेलीग्राम चैनल के अबाउट सेक्शन में जाइएगा, वहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन आता है वहाँ पर आपको दे दिया जाएगा, और या फिर आप चैनल पर जाइएगा अबाउट सेक्शन में तो वहाँ पर भी आपको जीमेल आईडी को अटैच कर दिया जाएगा, वहाँ पर लिंक कर दिया गया है, तो आप वहाँ से जाकर भेज सकते हैं। कोई भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स वगैरह भेजिएगा। वैसे क्वेरी के लिए वहाँ पर जीमेल पर क्वेरी बहुत सारे स्टूडेंट हैं कि क्वेरी करने लगते हैं, तो वैसा मत करिएगा। आप कमेंट के थ्रू पूछते हैं वीडियो पे तो उससे तो रिप्लाई दे ही देते हैं, तो आप लोग जीमेल पे क्वेरी मत करिएगा। वहाँ पर कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह भेजना होगा जो कि सभी स्टूडेंट तक पहुँच सके, अपडेट कर दिया जा सके, तो उस तरह से आप जीमेल पे भेज सकते हैं। और जो भी आपका इन्फॉर्मेशन रहता है प्राइवेसी से रिलेटेड, आपको इस तरह से हाइड कर दिया जाता है। तो आप लोग ये इस चीज़ का दिक्कत मत लीजिएगा कि आपको मतलब प्राइवेसी का कुछ है ऐसा मामला होगा तो उस सभी को हाइड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पॉइंट में आप लोग ध्यान दिएगा कि जो आपका स्पीड पोस्ट के थ्रू भेजा जाएगा आजकल में आपको पहुंच जाएगा। जिन भी कैंडिडेट का इस तरह का जीमेल आ गया है, ये आपको प्री इन्फॉर्मेशन दे दिया गया है कि आप लोग कंसस हो जाइए कि आपका पोस्ट ऑफिस है वहाँ से मिल जाएगा। मतलब वहाँ पर बस आजकल में आप लोग इंक्वायरी करते रहिए, आ जाएगा। वैसे आपका एड्रेस पे आ गया तो ठीक है, नहीं तो आप लोग इंक्वायरी करते रहिएगा पोस्ट ऑफिस में। तो इसलिए आपको प्री यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया गया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। कहीं यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट मतलब कंसस हो जाएंगे कि हाँ आपका आजकल में आ जाना ही आ जाना है, मतलब श्योरिटी हो जाता है। इसके साथ आपका जो वहाँ पर लिफाफा रहेगा उसमें यहाँ पर क्या क्या इंक्लोज रहेगा इसके बारे में ये बोला गया है। परफॉर्मा ऑफ कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ये सारा फॉर्मेट रहेगा। Attestation form to be fill in two copies में, टू कॉपी में रहना है, देना है। जो अटेस्टेशन फॉर्म रहेगा तो उसको दो कॉपी में दीजिएगा, जीरोक्स में भी आपको फिल करना है। तो इसके बारे में आपको ऊपर में बता दिए थे कि आपको अटेस्टेशन फॉर्म को भी फिल करना है, जो आपका डुप्लीकेट कॉपी रहेगा उसमें। उसके बाद बोला गया कि second class pass as mention above, आपको उस लिफाफा में सेकेंड क्लास का पास दिया जाएगा रेलवे का, ताकि आप इस जो डिवीज़न आपको एड्रेस दिया गया गया है भुसावल डिवीज़न का, आप वहां पर आसानी से पहुंच सके। आपको पास के थ्रू जाना है, कोई भी आपको टिकट कटाने का जरूरत नहीं है, वो पास आपको दे दिया है, आप लोग वहाँ पर चल जाइएगा। लेकिन वन वे का आपका दिया गया है, मतलब कि सिर्फ वहाँ पर जाइएगा फिर आपको तो ट्रेनिंग के लिए भेज देगा, इसलिए वहाँ पर वन वे का दिया गया है। तो रिटर्निंग का तो वहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं है। आप लोग जो कपड़ा वगैरह है सब रहने के लिए आप सारा स्टे का व्यवस्था लेकर जाइएगा वहाँ पर। आगे आपको बोला गया है कि agreement and security surety bond भी आपको उसमें दिया जाएगा, format C declaration and annexure ये भी, भी आपको उसमें दिया जाएगा। हैप्पी डेबिट फॉर्मेट भी आपको उसमें दिया जाएगा। तो आप इन सभी जो आपको इंक्लोजर दिया गया है, आप जब स्पीड पोस्ट आएगा तो इन सभी डॉक्यूमेंट्स को आप मैच कर लीजिएगा। प्लस आपको जब लिफाफा आएगा, जब आपको लिफाफा आएगा तो उस पर देख लीजिएगा, उस पर भारत सरकार का उस पर कुछ स्टैंप रहना चाहिए या फिर मोहर उस पर रहना चाहिए, क्योंकि ऐसा एक स्टूडेंट के साथ प्रॉब्लम हुआ था कि उनका जब ये स्पीड पोस्ट के थ्रू गया था लिफाफा तो उस पर स्टैंप या मोहर वैसा कुछ नहीं था भारत सरकार का, मतलब रेलवे का रहना चाहिए, तो नहीं था, तो उनको फिर से वो, वो जोनल रेलवे में भेजा गया था, वहाँ से फिर से उनको ये करवाया गया था, वहाँ से फिर वो मतलब कि सही है गलत है इसके रिगार्डिंग वहाँ से फिर एक उनको मोहर दिलवा के ले जाना पड़ा था। तो आप लोग इस सभी चीज़ को जब आपका लिफाफा आएगा तो उस पर मैच कर लीजिएगा, इन सभी चीज़ों का ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए स्पष्ट रूप से बोला गया है कि प्लीज़ नोट दैट, आपको रेड कलर में दे दिया गया है, इस चीज़ को देख लीजिए। Please note that while reporting to this office you should bring original letter and pass which is sent to you with speed post.
सभी ओरिजिनल ले जाना है जो कि आपको स्पीड पोस्ट के थ्रू आपको भेजा गया है, मतलब उनके द्वारा भेज दिया गया है। ये तो इन्फॉर्मेशन दिया गया है, तो उनके द्वारा भेज दिया गया है। तो उसमें जो भी आपको फॉर्मेट दिया गया है उसका ओरिजिनल में आप सारा डॉक्यूमेंट्स बनवाकर आपको ले जाना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सभी को आपको ये आपका जो भेजा गया है ये आपका B S Ram Teke assistant personnel officer के द्वारा from four D R M Central Railway Bhusawal, इनके द्वारा ये भेजा गया है। तो जिन भी कैंडिडेट का यहाँ पर आ गया है सभी को बधाई कि अब आप लोग का फाइनल प्रोसेस के तरफ आप लोग बढ़ चुके हैं। बस आपका एक स्टेप है, वहाँ पर आप सभी चीज़ सही रहता है तो आपका ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाएगा, मतलब आपका ज्वाइनिंग हो गया। और जिन भी कैंडिडेट का नहीं आया है तो आप लोग घबराइए नहीं, आप सभी का यहाँ पर भेज दिया जाएगा। और जिन भी स्टूडेंट का Division allotment नहीं हुआ है सभी का Division allotment कर दिया जाएगा। और जब भी कोई अपडेट आएगा तो आपको द एग्जाम टाइम्स को ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के माध्यम से भी अपडेट कर दिया जाता है। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिएगा एवं अपने दोस्तों तक भी इसे शेयर कर दीजिए ताकि जो भी भुसावल डिवीजन के होंगे सभी को पता चल सके, क्योंकि उनका जीमेल नहीं आया होगा तो वो अपना स्पीड पोस्ट जहां आपका पोस्ट ऑफिस होगा वहां इंक्वायरी करेंगे कि हाँ उन लोग का आ रहा है तो मेरा भी वहाँ पर आ गया होगा। इसे आप लोग जाके वहाँ कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं उनका जीमेल आईडी उनको पता ही नहीं है, क्योंकि तीन से चार साल का वक्त बीत गया है। तो सभी को इन्फॉर्मेशन हो सके आप लोग अपने ग्रुप वगैरह में इसे शेयर कर दीजिएगा। और जो भी कैंडिडेट इस तरह का कोई भी इन्फॉर्मेशन आता है उसका पीडीएफ भेजना चाहते हैं तो आपको चैनल पर जीमेल आईडी दिया गया है द एग्जाम टाइम्स का, आप लोग वहां पर भेज दीजिएगा। टेलीग्राम चैनल भी पर भी आपको चैनल का जो इन्फॉर्मेशन सेक्शन रहता है अवार्ड सेक्शन, वहाँ पर मेंशन कर दिया जाएगा, वहाँ से आप लोग भेज सकते हैं। या फिर द एग्जाम टाइम्स का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल का अवार्ड सेक्शन में जाइएगा तो वहाँ पर भी आपको जीमेल आईडी मेंशन कर दिया जाएगा, आप वहाँ से भेज दीजिएगा। लेकिन आप लोग वहाँ इंक्वायरी से रिलेटेड कुछ नहीं भेजिएगा, आप लोग जो इंक्वायरी से रिलेटेड है तो वो आप लोग टेलीग्राम पर भेजिएगा। जो भी स्टूडेंट होंगे वहाँ पर आप, आपको इन्फॉर्मेशन दे देंगे, या मैं रहूँगा तो मैं भी वहाँ पर इन्फॉर्मेशन दे दूँगा, मैं देखूँगा तो। या फिर आप यूट्यूब के वीडियो सेक्शन में पूछते हैं तो वो उस तरह से भी आप पूछ सकते हैं कमेंट करके। तो दोस्तों इसमें मैंने सभी चीज़ का कोशिश किया कि सभी का आपको एक एक पॉइंट जिस तरह से इसमें मेंशन है सभी को आपको डिस्क्राइब कर सके। तो आप लोग को कैसा लगा वीडियो आप लोग एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, एक बार फिर से बता देते हैं कि ये जो डेट है आप इस डेट को ध्यान दे ध्यान से देख लीजिए, छब्बीस नौ दो हज़ार बाईस से पहले आपको रिपोर्ट करना है। तो दोस्तों आगे जो भी अपडेट आता है आपको द एग्जाम टाइम्स को ऑफिशियल यूट्यूब चैनल एवं टेलीग्राम चैनल के माध्यम से अपडेट कर दिया जाएगा। तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन कॉल पर सेट कर लीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।